नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम। Sabhako shiksha यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज की इस वीडियो में बिहार पुलिस के लिए संविधान के टॉप 100 प्रश्न देखेंगे। ये सभी प्रश्न मोस्ट इम्पोर्टेंट और सेलेक्टेड क्वेश्चन है। दोस्तों, ये प्रश्न जो है बार-बार एग्जाम में पूछे गए प्रश्न है, तो ये वीडियो आपके एग्जाम के लिए मोस्ट इम्पोर्टेंट है। तो वीडियो को जरा सा भी स्किप मत करिएगा, पूरा जरूर देखिएगा। दोस्तों, अगर इस वीडियो को आप पूरा देख लेते हैं तो 100% आपके एग्जाम में इस वीडियो से क्वेश्चन देखने को मिल सकता है। तो चलिए बिना देर किए हुए वीडियो को शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर पहला, संविधान सभा में उद्देश्य प्रस्ताव किसने प्रस्तुत किया? मोस्ट वीवीआई प्रश्न है दोस्तों, बहुत बार यह प्रश्न एग्जाम में पूछा गया है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी। संविधान सभा में जो है उद्देश्य प्रस्ताव पंडित जवाहरलाल नेहरू जी प्रस्तुत किए थे। सी इसका करेक्ट आंसर है। और दोस्तों, कई बार ये एग्जाम में यह भी क्वेश्चन पूछा गया है कि उद्देश्य प्रस्ताव जो है कब प्रस्तुत किया गया था। तो उद्देश्य प्रस्ताव जो है संविधान सभा में 13 दिसंबर 1946 में जो है पंडित जवाहरलाल नेहरू के द्वारा संविधान सभा में प्रस्तुत किया गया था। इस डेट को भी आप लोग को याद रखना है, बहुत बार यह डेट एग्जाम में पूछा गया है। एक क्वेश्चन और पूछा जाता है कि उद्देश्य प्रस्ताव जो है संविधान सभा के द्वारा कब पारित किया गया, यानी कि कब स्वीकार किया गया। तो जो है संविधान सभा के द्वारा उद्देश्य प्रस्ताव को जो है 22 जनवरी 1946 में जो है स्वीकार कर लिया गया। तो इस डेट को भी आप लोग को याद रखना है। ऑप्शन नंबर ए की बात करें डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा, तो डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा जो थे ये संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष थे। जो संविधान सभा की पहली बैठक 9 दिसंबर 1946 में हुई थी, उसमें जो है सच्चिदानंद सिन्हा को अस्थायी अध्यक्ष बनाया गया था। उसके बाद जो है 11 दिसंबर 1946 में जो है संविधान सभा की दूसरी बैठक हुई, उसमें जो है स्थायी अध्यक्ष डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को बनाया गया था। तो ये कुछ मोस्ट इंपोर्टेंट पॉइंट है जिसे आप लोग को याद रखना है। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की बात करें तो ये प्रारूप समिति के अध्यक्ष थे और प्रारूप समिति में कितने सदस्य थे? तो 7 सदस्य थे। मोस्ट वीवीआई प्रश्न है दोस्तों, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 2, भारतीय संविधान सभा की संघीय शक्ति समिति के अध्यक्ष कौन थे? मोस्ट वीवीआई प्रश्न है, इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी। भारतीय संविधान सभा की संघीय शक्ति समिति के अध्यक्ष पंडित जवाहरलाल नेहरू जी थे। डी इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तीन, संविधान निर्मात्री परिषद की झंडा समिति के अध्यक्ष कौन थे? यह भी प्रश्न बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, झंडा समिति के अध्यक्ष जो थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे, ये इसका सही उत्तर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चार, भारत की संविधान सभा ने किस तिथि को राष्ट्रीय ध्वज को अपनाया? यह भी प्रश्न मोस्ट वीवीआई प्रश्न है दोस्तों, बहुत बार यह प्रश्न एग्जाम में पूछा गया है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, भारतीय संविधान सभा ने जो है 22 जुलाई 1947 में राष्ट्रीय ध्वज को अपनाया। सी इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर पाँच, भारतीय संविधान सभा के प्रथम दिन के अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? तो इसका करेक्ट आंसर है option number D, Sachchidananda Sinha. जो भारतीय संविधान सभा का पहला दिन का अधिवेशन हुआ था, जो कि हुआ था 9 दिसंबर 1946 ईस्वी में, तो उसमें जो है अध्यक्षता किसने की थी? तो डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा जी ने की थी, क्योंकि इन्हें जो है अस्थायी अध्यक्ष बनाया गया था। तो डी इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर छः, भारत की संघीय व्यवस्थापिका को किस नाम से जाना जाता है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर डी, भारत की संघीय व्यवस्थापिका को जो है संसद के नाम से जाना जाता है। डी इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सात, भारत के संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत भारत के राष्ट्रपति पर महाभियोग चलाया जा सकता है? मोस्ट वीवीआई प्रश्न है दोस्तों, बहुत बार यह प्रश्न एग्जाम में पूछा गया है। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर बी, भारत के राष्ट्रपति पर महाभियोग जो है अनुच्छेद इकसठ के अंतर्गत चलाया जाता है। बीस का करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर आठ, संविधान सभा के किस अनुच्छेद में उपराष्ट्रपति के पद का प्रावधान किया गया है? यह भी प्रश्न मोस्ट वीवीआई प्रश्न है, क्योंकि यह प्रश्न बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर सी, अनुच्छेद तिरसठ में जो है उपराष्ट्रपति के पद का प्रावधान है। सी इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर नौ, संविधान के पांडुलेखन समिति का निम्न में से कौन सदस्य नहीं है? दोस्तों पांडुलेखन समिति को अन्य दो नाम से भी जानते हैं, इसी को जो है प्रारूप समिति कहते हैं और इसी को जो है मसौदा समिति भी कहते हैं। तो आप लोग कंफ्यूज मत होइएगा। तो इसमें पूछा गया है कि पांडुलेखन समिति के कौन सदस्य नहीं थे, तो इसका सही उत्तर है option number B, Pandit Jawaharlal Nehru जो थे ये पांडुलेखन समिति के सदस्य नहीं थे। बीस का करेक्ट आंसर है। बाकी अगर तीनों की बात करें तो ये तीनों लोग जो हैं ये पांडुलेखन समिति के सदस्य थे, लेकिन पंडित जवाहरलाल नेहरू जो थे ये जो है पांडुलेखन समिति के सदस्य नहीं थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर दस, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद राष्ट्रपति के पद के लिए पुनः निर्वाचन की योग्यताएं निर्धारित करता है? यह भी प्रश्न बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर डी, भारतीय संविधान का अनुच्छेद संतावन जो है राष्ट्रपति के पद के लिए पुनः निर्वाचन की योग्यताएं निर्धारित करता है। डी इसका सही उत्तर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ग्यारह, भारत के संविधान का निर्माता किसे माना जाता है? यानी कि भारत के संविधान का निर्माता किसे कहते हैं? तो इसका सही उत्तर है option number B, doctor Bhimrao Ambedkar ji को जो है भारतीय संविधान के निर्माता या भारतीय संविधान के जनक कहा जाता है। बीस का करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर बारह, संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत मंत्रीगण सामूहिक रूप से जो है लोकसभा के प्रति उत्तरदायी है? मोस्ट वीवीआई प्रश्न है दोस्तों, यह भी प्रश्न बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर सी, अनुच्छेद पचहत्तर के अंतर्गत जो है मंत्रीगण सामूहिक रूप से लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होता है। सी इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तेरह, निम्नलिखित में से कौन संविधान सभा का सदस्य नहीं था? ऑप्शन ए के एम मुंशी, ये संविधान सभा के सदस्य थे। Option B N Gopalaswami Ayyangar, ये भी संविधान सभा के सदस्य थे। ऑप्शन डी की बात करें टी टी कृष्णामाचारी, ये भी जो थे संविधान सभा के सदस्य थे, लेकिन एच एच बेग जो थे ये संविधान सभा के सदस्य नहीं थे। तो सी इसका करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चौदह, संविधान सभा के प्रारूप यानी कि मसौदा समिति की नियुक्ति कब की गई? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, संविधान सभा के प्रारूप समिति की नियुक्ति जो है उनतीस अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस में की गई। सी इसका करेक्ट आंसर है। और प्रारूप समिति के जो है अध्यक्ष कौन थे? तो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी जो थे ये प्रारूप समिति के अध्यक्ष थे। और इसमें टोटल कितने सदस्य थे? तो इसमें टोटल सात सदस्य थे। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है जिसे आप लोग को याद रखना है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर पंद्रह, भारतीय संविधान के किस भाग को उसकी आत्मा की आख्या प्रदान की गई है? मोस्ट वीवीआई प्रश्न है। इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, प्रस्तावना को जो है भारतीय संविधान का आत्मा कहा गया है। ये इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सोलह, संविधान निर्माताओं ने किस पर विशेष ध्यान दिया था? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर ए, संविधान निर्माताओं ने जो है प्रस्तावना पर विशेष ध्यान दिया था। ये इसका सही उत्तर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर अठारह, भारत एक धर्मनिरपेक्ष राज्य है, इसका मतलब है कि भारतीय राज्य ऑप्शन ए धर्म विरोधी नागरिकों का समर्थन करता है, नहीं ये गलत है। ऑप्शन बी बहुसंख्यक समुदाय के धर्म का समर्थन करता है, ये भी गलत है। ऑप्शन सी अल्पसंख्यक समुदाय के धर्म का समर्थन करता है, ये भी गलत है। ऑप्शन डी है किसी निश्चित धर्म का समर्थन नहीं करता, ये करेक्ट है।
क्वेश्चन क्या पूछा गया था? भारत एक धर्मनिरपेक्ष राज्य है, इसका मतलब है कि भारतीय राज्य जो है किसी निश्चित धर्म का समर्थन नहीं करता है। डी इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 19, निम्नलिखित में से वे दो शब्द कौन से हैं जिनका समावेशन बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा संविधान की उद्देशिका में किया गया था? मोस्ट वीवीआई प्रश्न है, इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर सी, समाजवादी और धर्मनिरपेक्ष शब्द जो हैं ये बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा उद्देशिका यानी कि प्रस्तावना में जोड़े गए थे। सी इसका सही उत्तर है। अगला क्वेश्चन नंबर 20, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द जो है भारत के संविधान की उद्देशिका में नहीं है? मोस्ट वीवीआई प्रश्न है दोस्तों। ऑप्शन ए की बात करें समाजवादी, तो समाजवादी जो है ये भारत के संविधान की उद्देशिका यानी कि प्रस्तावना में है, धर्मनिरपेक्ष भी है और प्रभुत्व संपन्न भी है, लेकिन लोक कल्याण शब्द जो है ये प्रस्तावना यानी कि उद्देशिका में नहीं है, तो डी इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 21, बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम 1976 द्वारा जो है प्रस्तावना में किस शब्द को नहीं जोड़ा गया? देखिए दोस्तों, बयालीसवें संविधान संशोधन 1976 के द्वारा जो है प्रस्तावना में तीन शब्द जोड़े गए थे। वो तीन शब्द अगर आप लोग को याद है तो चौथा आप लोग ढूंढ सकते हैं कि कौन नहीं जोड़ा गया था। तो धर्मनिरपेक्ष शब्द जोड़ा गया था, समाजवादी शब्द ये भी जो है बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा जोड़ा गया था, एकता और अखंडता शब्द भी जोड़ा गया था, लेकिन गुट निरपेक्ष शब्द जो है ये नहीं जोड़ा गया था। तो सी इसका करेक्ट आंसर होगा, क्योंकि इस क्वेश्चन में पूछा गया है कि बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम 1976 द्वारा जो है प्रस्तावना में किस शब्द को नहीं जोड़ा गया था, तो गुट निरपेक्ष शब्द को नहीं जोड़ा गया था। बाकी जो है धर्मनिरपेक्ष, समाजवादी और एकता और अखंडता को जोड़ा गया था। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 22, भारतीय संविधान की कौन सी विशेष व्यवस्था जो है इंग्लैंड के संविधान से ली गई है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर ए, संसदीय प्रणाली जो है ये इंग्लैंड के संविधान से ली गई है, ये इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 23, भारतीय संविधान में समवर्ती सूची की अवधारणा ली गई है। तो समवर्ती सूची जो है ऑस्ट्रेलिया के संविधान से लिया गया है, 20 का सही उत्तर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 24, भारतीय संविधान के अंतर्गत संघ और राज्यों के बीच शक्तियों का विभाजन किसकी प्रेरणा पर आधारित है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर बी, संघ और राज्यों के बीच शक्तियों का विभाजन जो है कनाडा के संविधान पर आधारित है, 20 का करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 25, भारतीय संविधान में मौलिक कर्तव्य का विचार लिया गया है। मोस्ट वीवीआई प्रश्न है, इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर सी। भारतीय संविधान में मौलिक कर्तव्य का विचार जो है रूस के संविधान से लिया गया है, सी इसका करेक्ट आंसर है। अमेरिका के संविधान से जो है मौलिक अधिकार लिया गया है, ये भी आप लोग को याद रखना है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 26, भारतीय संविधान में सम्मिलित नीति निर्देशक तत्वों की प्रेरणा हमें किस संविधान से प्राप्त हुई है? यानी कि भारत के संविधान में जो नीति निर्देशक तत्वों के सिद्धांत हैं ये किस संविधान से लिए गए हैं? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी। भारतीय संविधान में सम्मिलित नीति निर्देशक तत्वों की प्रेरणा जो है आयरलैंड के संविधान से लिया गया है, डी इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 27, भारतीय संविधान में मौलिक अधिकारों का उल्लेख करते हुए निम्नलिखित में से किस देश का अनुसरण किया गया है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर बी, मौलिक अधिकार जो है ये अमेरिका के संविधान से लिया गया है, बीस का सही उत्तर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 28, भारत में सरकार की संसदीय प्रणाली कहाँ से ग्रहण की गई है? तो संसदीय प्रणाली जो है ये ब्रिटिश यानी कि इंग्लैंड के संविधान से ग्रहण की गई है, सी इसका सही उत्तर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 29, संविधान के किस भाग में संविधान संशोधन की प्रक्रिया का उल्लेख है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर सी, भाग 20 में जो है संविधान संशोधन की प्रक्रिया का उल्लेख है, सी इसका सही उत्तर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 31, संविधान के भाग 1 में निम्न में से किसका वर्णन है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर ए, संविधान के भाग 1 में जो है संघ और उसका राज्य क्षेत्र का वर्णन है, ये इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 32, भारतीय नागरिकों के मूल कर्तव्यों का विवरण संविधान के किस भाग में दिया गया है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर बी, भाग 4 क में जो है भारतीय नागरिकों के मूल कर्तव्यों का विवरण दिया गया है, बीस का करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 33, किस संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा जो है भारतीय संविधान में नौवीं अनुसूची जोड़ी गई? मोस्ट वीवीआई प्रश्न है दोस्तों, तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर ए, पहला संविधान संशोधन अधिनियम के द्वारा जो है भारतीय संविधान में नौवीं अनुसूची को जोड़ा गया था, इसका करेक्ट आंसर है। और पहला संविधान संशोधन कब हुआ था? तो ये हुआ था उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी में। इस डेट को भी आप लोग को याद रखना है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 34, संविधान सभा द्वारा जो है अंतिम रूप से पारित संविधान में कुल कितने अनुच्छेद तथा अनुसूचियां हैं? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर सी, संविधान सभा द्वारा जो है अंतिम रूप से पारित संविधान में कुल तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद और 8 अनुसूचियां हैं, सी इसका सही उत्तर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर पैंतीस, भारतीय संविधान के किन अनुच्छेदों में नागरिकता संबंधित प्रावधान है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर बी, अनुच्छेद पाँच से ग्यारह में जो है ये नागरिकता संबंधित प्रावधान है। बीस का करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर छत्तीस, निम्न में से किन अनुच्छेदों के द्वारा जो है भारतीय संविधान नागरिकों को मूल अधिकार निश्चित प्रदान करता है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर ए, अनुच्छेद बारह से पैंतीस के द्वारा जो है भारतीय संविधान नागरिकों को मूल अधिकार निश्चित प्रदान करता है। ये इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सैंतीस, भारत के संविधान का निम्न में से कौन सा अनुच्छेद अस्पृश्यता का उन्मूलन करता है तथा किसी भी रूप में जो है इसके आचरण का निषेध करता है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर सी, अनुच्छेद सत्रह जो है ये अस्पृश्यता का उन्मूलन करता है। सी इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर अड़तीस, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद राष्ट्रपति के पद के लिए पुनः निर्वाचन की योग्यताएं निर्धारित करता है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, भारतीय संविधान का अनुच्छेद संतावन जो है राष्ट्रपति के पद के लिए पुनः निर्वाचन की योग्यताएं निर्धारित करता है। डी इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर उनतालीस, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत जो है भाषण एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता का अधिकार की गारंटी दी गई है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर ए, अनुच्छेद उन्नीस में जो है भाषण एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के अधिकार की गारंटी दी गई है। ये इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चालीस, मौलिक अधिकार के अंतर्गत कौन सा अनुच्छेद जो है बच्चों के शोषण से संबंधित है? मोस्ट वीवीआई प्रश्न है। इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर डी, अनुच्छेद चौबीस जो है ये मौलिक अधिकार के अंतर्गत बच्चों के शोषण से संबंधित अनुच्छेद है। डी इसका सही उत्तर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर इकतालीस, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में अल्पसंख्यकों के हितों के संरक्षण की व्यवस्था है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर बी, अनुच्छेद उनतीस में जो है अल्पसंख्यकों के हितों की संरक्षण की व्यवस्था है। बीस का सही उत्तर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर बयालीस, कौन से अनुच्छेद के अंतर्गत जो है भारत का सर्वोच्च न्यायालय नागरिकों के मौलिक अधिकार की रक्षा करता है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, अनुच्छेद बत्तीस के अंतर्गत जो है भारत का सुप्रीम कोर्ट जो है नागरिकों के मौलिक अधिकार की रक्षा करता है। डी इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तिरालीस, भारतीय संविधान के किन अनुच्छेदों में राज्य के नीति निर्देशक तत्वों की उल्लेख है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर सी, अनुच्छेद 36 से इक्यावन में जो है राज्य के नीति निर्देशक तत्वों का उल्लेख है। सी इसका सही उत्तर है। अगला क्वेश्चन चौवालीस, भारतीय संघ में किसी राज्य को सम्मिलित करने का अधिकार किसे है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर सी, भारतीय संघ में किसी राज्य को सम्मिलित करने का अधिकार जो है भारत के संसद को है। सी इसका सही उत्तर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर पैंतालीस, राज्यों में पुनर्गठन संबंधित विधेयक को संसद में प्रस्तुत करने से पूर्व किसकी सहमति प्राप्त करना आवश्यक होता है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर सी, राज्य में पुनर्गठन संबंधित विधेयक को संसद में प्रस्तुत करने से पूर्व राष्ट्रपति की सहमति प्राप्त करना आवश्यक होता है। सी इसका सही उत्तर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर छियालीस, नए राज्य के गठन अथवा सीमा में परिवर्तन करने का अधिकार किसको है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर डी, नए राज्य का गठन अथवा सीमा में परिवर्तन करने का अधिकार जो है भारत के संसद को है। डी इसका सही उत्तर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सैंतालीस, अन्य राजवाड़ों के भारत में विलय के बाद भी किन तीन राज्यों में भारत में शामिल होना विलंबित किया? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर बी, जूनागढ़, हैदराबाद एवं जम्मू कश्मीर। ये तीन ऐसे देशी रियासत थे जो भारत में विलय करने में जो है देरी किए थे। बीस का करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर अड़तालीस, भारत के संविधान का भाग तीन का संबंध है। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर सी, भारत के संविधान का भाग तीन का संबंध जो है मूल अधिकारों से है। सी इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर उनचास, मूल अधिकारों को सर्वप्रथम किस देश में संवैधानिक मान्यता प्रदान की गई? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर बी, मूल अधिकारों को सर्वप्रथम जो है संयुक्त राज्य अमेरिका में संवैधानिक मान्यता प्रदान की गई। बीस का सही उत्तर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर पचास, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने भारतीय संविधान के किस भाग को सर्वाधिक अलौकिक भाग कहा है? इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर सी, भाग तीन को जो है डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने सर्वाधिक अलौकिक भाग कहा है। सी इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर इक्यावन, भारतीय संविधान द्वारा जो है भारतीय नागरिकों को कुल कितने मौलिक अधिकार प्रदान किए गए थे? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर बी, भारतीय संविधान द्वारा जो है भारतीय नागरिकों को कुल सात मौलिक अधिकार प्रदान किए गए थे। बीस का करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर बावन, वर्तमान में भारतीय नागरिकों को कितने मौलिक अधिकार प्राप्त हैं? इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर ए, वर्तमान में भारतीय नागरिकों को जो है छः मौलिक अधिकार प्राप्त हैं। ये इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तिरपन, भारत की संघीय व्यवस्थापिका को किस अन्य नाम से जाना जाता है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर डी, भारत की संघीय व्यवस्थापिका को जो है संसद के नाम से जाना जाता है। डी इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चौवन, संसद के किस सदन को जो है प्रतिनिधि सभा भी कहा जाता है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर ए, लोकसभा को जो है प्रतिनिधि सभा भी कहा जाता है। ये इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर पचपन, निम्नलिखित में से कौन संसद का भाग नहीं है? ऑप्शन ए राष्ट्रपति, ये संसद के भाग हैं। ऑप्शन सी लोकसभा, यह भी संसद का भाग है। ऑप्शन डी राज्यसभा, ये भी संसद का भाग है, लेकिन उपराष्ट्रपति जो है ये संसद के भाग नहीं है। बीस का करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर छप्पन, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में कहा गया है कि संघ के लिए एक संसद होगी जो राष्ट्रपति और दो सदनों से मिलकर बनेगी? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर बी, अनुच्छेद उन्यासी में जो है संसद के गठन के बारे में बताया गया है। बीस का करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर संतावन, संसद का निम्न सदन एवं उच्च सदन क्रमशः है, यानी कि किसको निम्न सदन कहा जाता है और किसको उच्च सदन कहा जाता है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर बी, लोकसभा को जो है निम्न सदन कहा जाता है और राज्यसभा को उच्च सदन कहा जाता है। बीस का सही उत्तर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर अंठावन, संसद को भंग करने के लिए कौन सक्षम है? मोस्ट वीवीआई प्रश्न है दोस्तों। इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर ए, संसद को भंग करने के लिए जो है राष्ट्रपति सक्षम है। ये इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर उनसठ, संसद के कितने सत्र होते हैं? ऑप्शन ए बजट सत्र, ऑप्शन बी मानसून सत्र, ऑप्शन सी शीतकालीन सत्र और ऑप्शन डी उपयुक्त सभी। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर डी उपयुक्त सभी, यानी कि संसद में जो है बजट सत्र भी होता है, मानसून सत्र भी होता है और शीतकालीन सत्र भी होता है। तो डी इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर साठ, संसद के दो सत्रों के बीच अधिकतम कितना अंतराल दिया जा सकता है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर सी, संसद के दो सत्रों के बीच अधिकतम जो है छः माह का अंतराल दिया जा सकता है। सी इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर इकसठ, निम्न में से कौन एक समिति ने जो है नागरिकों में मूल कर्तव्यों को उन्नीस सौ छिहत्तर में सम्मिलित करने की अनुशंसा की थी? मोस्ट वीवीआई प्रश्न है। इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर डी, स्वर्ण सिंह समिति। स्वर्ण सिंह समिति ने जो है उन्नीस सौ छिहत्तर में संविधान में मूल कर्तव्यों को शामिल करने की अनुशंसा की थी। डी इसका सही उत्तर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर बासठ, मौलिक कर्तव्य को निर्धारित किया गया है। मोस्ट वीवीआई प्रश्न है दोस्तों, बहुत बार यह प्रश्न एग्जाम में पूछा गया है। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर सी, मौलिक कर्तव्य को जो है बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा संविधान में निर्धारित किया गया है। सी इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तिरसठ, किस संवैधानिक संशोधन अधिनियम द्वारा जो है संविधान में मूल कर्तव्य को सम्मिलित किया गया है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर ए, बयालीसवां संविधान संशोधन अधिनियम 1976 के द्वारा जो है संविधान में मूल कर्तव्यों को सम्मिलित किया गया है। ये इसका सही उत्तर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर पैंसठ, भारत में कार्यपालिका का अध्यक्ष कौन होता है? मोस्ट वीवीआई प्रश्न है दोस्तों, बहुत बार यह प्रश्न एग्जाम में पूछा गया है। इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर ए, भारत में कार्यपालिका का अध्यक्ष जो है राष्ट्रपति होते हैं। ये इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर छाछठ, संघ की कार्यपालिका शक्ति निहित है। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर बी, संघ की कार्यपालिका शक्ति जो है राष्ट्रपति में निहित है। बीस का सही उत्तर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सड़सठ, भारत का राष्ट्रपति होता है। मोस्ट वीवीआई प्रश्न है दोस्तों, बहुत बार यह प्रश्न एग्जाम में पूछा गया है। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर बी, भारत का राष्ट्रपति जो है राज्य का संवैधानिक अध्यक्ष होता है। बीस का सही उत्तर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर अड़सठ, भारत के राष्ट्रपति निर्वाचित होने के पात्र बनने के लिए किसी व्यक्ति की आयु पूर्ण होनी चाहिए। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर डी, भारत के राष्ट्रपति निर्वाचित होने के लिए जो है किसी भी व्यक्ति की न्यूनतम आयु कम से कम 35 वर्ष होनी चाहिए। डी इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर उनहत्तर, राष्ट्रपति का निर्वाचन किस प्रकार से होता है? यह भी प्रश्न बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर बी, राष्ट्रपति का निर्वाचन जो है अप्रत्यक्ष रूप से होता है। बीस का करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सत्तर, राज्यसभा की बैठकों का सभापतित्व कौन करता है? मोस्ट वीवीआई प्रश्न है दोस्तों। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, राज्यसभा के बैठकों का सभापतित्व जो है उपराष्ट्रपति करते हैं। बीस का करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर इकहत्तर, उपराष्ट्रपति पद के निर्वाचन हेतु उम्मीदवार की अधिकतम आयु कितनी होती है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, कोई सीमा नहीं है। देखिए, राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति बनने के लिए न्यूनतम आयु कम से कम 35 वर्ष होनी चाहिए, लेकिन अधिकतम आयु की जो है संविधान में बात नहीं की गई है कि अधिकतम आयु कितनी होनी चाहिए। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, कोई सीमा नहीं है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर बहत्तर, उपराष्ट्रपति के कार्यकाल की अवधि कितने वर्ष की होती है? यह भी प्रश्न बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, उपराष्ट्रपति का कार्यकाल जो है पाँच वर्ष का होता है। बीस का करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तिहत्तर, उपराष्ट्रपति को पद की गोपनीयता की शपथ कौन दिलाता है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर ए, उपराष्ट्रपति को जो है पद की गोपनीयता का शपथ राष्ट्रपति दिलाते हैं, ये इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चौहत्तर, उपराष्ट्रपति अपना त्यागपत्र किसे संबोधित करता है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर ए, उपराष्ट्रपति अपना त्यागपत्र जो है राष्ट्रपति को संबोधित करते हैं, ये इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर पचहत्तर, उपराष्ट्रपति को उसके कार्यकाल की समाप्ति के पूर्व पद से हटाने का अधिकार किसको है? मोस्ट वीवीआई प्रश्न है दोस्तों, कई बार यह प्रश्न एग्जाम में पूछा गया है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, उपराष्ट्रपति को उसके कार्यकाल की समाप्ति के पूर्व हटाने का अधिकार जो है संसद को है, सी इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर छिहत्तर, राज्यसभा को स्थायी सदन कहते हैं क्योंकि? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, क्योंकि जो है इसे विघटित नहीं किया जा सकता है, इसलिए जो है राज्यसभा को स्थायी सदन कहा जाता है। बी इसका सही उत्तर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सतहत्तर, राज्यसभा में सीटों की अधिकतम संख्या कितनी हो सकती है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर ए, राज्यसभा में अधिकतम सीटों की संख्या जो है 250 हो सकती है, ये इसका सही उत्तर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर अठहत्तर, राज्यसभा के सदस्यों का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? मोस्ट वीवीआई प्रश्न है दोस्तों, और इसमें बहुत से लोग कंफ्यूज हो जाते हैं। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर डी, राज्यसभा के सदस्यों का कार्यकाल जो है छः वर्ष का होता है, डी इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर उन्यासी, निम्नलिखित में से जनता द्वारा प्रत्यक्ष रूप से निर्वाचित सदन है। मोस्ट वीवीआई प्रश्न है, इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर बी, जनता द्वारा जो है प्रत्यक्ष रूप से निर्वाचित सदन लोकसभा है, बीस का सही उत्तर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर अस्सी, लोकसभा की अधिकतम सदस्य संख्या कितनी हो सकती है? अधिकतम पूछा गया है, तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर डी, लोकसभा की अधिकतम सदस्य संख्या जो है पाँच सौ बावन हो सकती है, डी इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर इक्यासी, भारतीय संविधान में निम्नलिखित में से किस पद का उल्लेख नहीं है? ऑप्शन ए प्रधानमंत्री, प्रधानमंत्री के पद का उल्लेख जो है भारतीय संविधान में है। ऑप्शन सी उपराष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति के पद का भी भारतीय संविधान में उल्लेख है। और डी की बात करें राष्ट्रपति, तो राष्ट्रपति के पद का भी उल्लेख भारतीय संविधान में है, लेकिन उप प्रधानमंत्री के पद का उल्लेख भारतीय संविधान में नहीं है, तो बीस का करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर बयासी, किस प्रधानमंत्री के कार्यकाल के दौरान दो दो उप प्रधानमंत्री एक साथ नियुक्त हुए थे? यह भी प्रश्न कई बार एग्जाम में पूछा गया है। तो इसका सही उत्तर है option number C Morarji Desai. Morarji Desai के कार्यकाल के दौरान जो है दो दो उप प्रधानमंत्री एक साथ नियुक्त हुए थे, सी इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तिरासी, संविधान की कौन सी अनुसूची में क्षेत्रीय भाषाओं का उल्लेख है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर बी, आठवीं अनुसूची में जो है क्षेत्रीय भाषाओं का उल्लेख है, बीस का सही उत्तर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चौरासी, भारतीय संविधान में किन अनुच्छेदों में राज्य भाषा संबंधित प्रावधानों का उल्लेख है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर ए, तीन सौ तिरालीस से तीन सौ इक्यावन तक में जो है राज्य भाषाओं संबंधित प्रावधानों का उल्लेख है, ये इसका सही उत्तर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर पिचासी, संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत जो है हिंदी को राजभाषा के रूप में दर्जा प्रदान किया गया है? मोस्ट वीवीआई कर लीजिएगा दोस्तों, बहुत बार यह प्रश्न एग्जाम में पूछा गया है। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर सी, अनुच्छेद तीन सौ तिरालीस फर्स्ट के अंतर्गत जो है हिंदी को राजभाषा के रूप में दर्जा प्रदान किया गया है, सी इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर छियासी, किसी भाषा को किसी राज्य की राज्य भाषा के रूप में अंगीकार करने का अधिकार किसे है? मोस्ट वीवीआई प्रश्न है दोस्तों, तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, किसी भाषा को किसी राज्य की राज्य भाषा के रूप में अंगीकार करने का अधिकार जो है राज्य विधानमंडल को है, सी इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सतासी, डोंगरी भाषा किस राज्य में बोली जाती है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर ए, डोंगरी भाषा जो है जम्मू कश्मीर में बोली जाती है, ये इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर अट्ठासी, भारत का राष्ट्रपति किस प्रकार के आपातकाल की घोषणा कर सकता है? ऑप्शन ए राष्ट्रीय आपातकाल, ऑप्शन बी राज्य संवैधानिक आपातकाल, ऑप्शन सी वित्तीय आपातकाल और ऑप्शन डी इनमें से सभी। तो इसका, इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर डी इनमें से सभी, यानी कि ये तीनों जो है आपातकाल भारत के राष्ट्रपति लागू कर सकता है, तो डी इसका सही उत्तर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर नवासी, संविधान के किस अनुच्छेद के तहत जो है राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा राष्ट्रपति करता है? मोस्ट वीवीआई प्रश्न है, इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर ए, अनुच्छेद तीन सौ बावन के अंतर्गत जो है राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा राष्ट्रपति करता है, ये इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर नब्बे, राष्ट्रपति राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा किन परिस्थितियों में कर सकता है? ऑप्शन ए है युद्ध, ऑप्शन बी बाह्य आक्रमण और ऑप्शन सी सशस्त्र विद्रोह और ऑप्शन डी इनमें से सभी। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर डी इनमें से सभी। भारत का राष्ट्रपति जो है राष्ट्रीय आपातकाल युद्ध के समय भी लगा सकता है, बाहरी आक्रमण के समय भी लगा सकता है और सशस्त्र विद्रोह के समय भी लगा सकता है। तो डी इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर इक्यानवे, देश में पहली बार राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा कब की गई? मोस्ट वीवीआई प्रश्न है, यह भी प्रश्न बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर ए, 26 अक्टूबर उन्नीस सौ बासठ में जो है देश में पहली बार राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा की गई, इसका सही उत्तर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तिरानवे, तारकुंडे समिति तथा गोस्वामी समिति का संबंध है। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर ए, तारकुंडे समिति तथा गोस्वामी समिति का संबंध जो है चुनाव व्यवस्था में आमूल सुधार से है, ये इसका सही उत्तर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चौरानवे, भारत की निर्वाचन पद्धति निम्न में से किस देश के निर्वाचन पद्धति के अनुरूप है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर सी, भारत की निर्वाचन पद्धति जो है ब्रिटेन की निर्वाचन पद्धति के अनुरूप है, सी इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर पंचानवे, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में निर्वाचन आयोग के लिए प्रावधान है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर बी, अनुच्छेद 324 में जो है निर्वाचन आयोग के लिए प्रावधान है, बीस का सही उत्तर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर छियानवे, निर्वाचन आयोग का चेयरमैन कौन होता है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर डी, निर्वाचन आयोग का चेयरमैन जो है मुख्य निर्वाचन आयुक्त होते हैं, डी इसका सही उत्तर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर संतानवे, भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त की नियुक्ति कौन करता है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर सी, भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त की नियुक्ति जो है राष्ट्रपति करते हैं, सी इसका सही उत्तर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर अंठानवे, लगातार दूसरी बार प्रधानमंत्री पद पर आसीन होने वाले व्यक्ति हैं। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर डी, इनमें से सभी। ये सभी व्यक्ति जो हैं लगातार दूसरी बार प्रधानमंत्री पद पर आसीन होने वाले व्यक्ति हैं, डी इसका सही उत्तर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर निन्यानवे, भारत के प्रधानमंत्री का पद ऑप्शन ए संविधान द्वारा गठित है, ऑप्शन बी परंपराओं पर आधारित है और ऑप्शन सी संसद द्वारा पारित साधारण विधेयक द्वारा गठित है और ऑप्शन डी उपयुक्त सभी असत्य हैं। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर ए, भारत के प्रधानमंत्री का पद जो है संविधान द्वारा गठित है, ये इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सौ, प्रधानमंत्री की नियुक्ति कौन करता है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर ए, प्रधानमंत्री की नियुक्ति जो है राष्ट्रपति करते हैं, इसका सही उत्तर है। दोस्तों ये वीडियो का अंतिम प्रश्न था। आप लोगों को ये वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा। अगर आप लोगों को हमारी मेहनत पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं एक और नए वीडियो में, तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखें। जय हिंद, वंदे मातरम।